हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। आज की वीडियो में मैं बहुत ही खूबसूरत permanent flowering plant miniature hibiscus के बारे में बात करने वाली हूँ। तो वीडियो में एंड तक बने रहें और पसंद आए तो like, share और सब्सक्राइब ज़रूर करें। सब्सक्राइब ज़रूर करें फ्रेंड्स, क्योंकि मेरे 90 परसेंट व्यूवर्स ऐसे हैं जो वीडियो देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि सब्सक्राइब भी करें। देखिए पूरा नीचे से ऊपर तक फ्लावरिंग हो रही है और कौन सा फर्टिलाइज़र मैं देती हूँ इसमें, किस तरह से मैं care करती हूँ, सारी चीज़ें आपसे शेयर करूँगी। तो चलिए शुरू करते हैं। ये मेरा जो प्लांट आप देख रहे हैं वो मेरा ढाई साल पुराना प्लांट है, दो से ढाई साल पुराना प्लांट। मैं नर्सरी से इसे साठ रुपये में लेके आई थी। बहुत छोटा प्लांट था और मैंने जब इसे लगाया तो दस इंच के पॉट में लगाया था। उसके बाद एक साल बाद मैंने इसकी रिपोर्टिंग करी, फिर मैंने इसे सोलह इंच के गमले में शिफ्ट कर दिया फरवरी के मंथ में, और उसी समय उसकी रूट भी प्रूनिंग करी थी। और फिर एक साल बाद पिछले साल अभी जो फरवरी बीता है उसमें मैंने इसके ब्रांच को प्रून किया था। प्रूनिंग बहुत ज़रूरी होता है फ्रेंड्स, ये देख रहे हैं इस तरह से मैंने ब्रांच को प्रून किया था। और ब्रांच प्रून करने का फ़ायदा ये होता है कि बहुत सारे नए नए ब्रांच निकलते हैं। जहाँ से हम प्रून करते हैं वहाँ से दो तीन नए ब्रांच निकलते हैं और जितने ज़्यादा ब्रांच होते हैं फ्रेंड्स उतनी ज़्यादा कलियाँ होती है। आप देख सकते हैं। आज तो मैंने काउंट किया था, इसमें लगभग पैंतीस फ्लावर खिले हुए हैं और रोज़ ही इसी तरह से पंद्रह से बीस फ्लावर रोज़ ही खिलते हैं। तो आप सोच सकते हैं इसमें सौ से भी अधिक कलियाँ लगी हुई है। और देखिए इस तरह से यहाँ से मैंने प्रून किया था फरवरी के महीने में। मैं आपको और दिखाती हूँ यहाँ पर से। ये देखिए ये हार्ड प्रूनिंग मैंने करी थी और इसमें बारह महीने फ्लावरिंग होती है। विंटर में इसकी फ्लावरिंग कम हो जाती है, रुकती नहीं है, कम हो जाती है। और फिर समर का तो फिर ये फ्लावरिंग प्लांट है ही, समर और रेनी सीजन में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग चलती है। इस तरह से जो स्पेंट फ्लावर होते हैं उनको हमको हटाते रहना है, पीले पड़े पत्तों को भी हटा हटाते रहना है। और सनलाइट का प्लांट होता है, जब हम सनलाइट की बात करते हैं तो इसको कम से कम छः सात घंटे की सनलाइट ज़रूरी होती है फ्रेंड्स। और समर के दिनों में आप बारह बजे तक सनलाइट मिले सुबह से, ऐसे जगह पर रखिए। और देखिए यहाँ पर मिली बग लगा हुआ है, इंसेक्ट का अटैक भी होता है, मिली बग ज़्यादातर लगते हैं इसमें। तो टाइम टू टाइम आप पेस्टिसाइड्स का अप्लाई करते रहें। नीम ऑयल का अप्लाई यदि रेगुलर करते हैं टेन टेन डेज़ के गैप में तो आपका प्लांट हेल्दी बना रहेगा। और ज़्यादा ही यदि आपके प्लांट में मिली बग का अटैक हुआ है तो रोगोर नामक एक पेस्टिसाइड आता है, उसका स्प्रे शाम के समय आप ज़रूर करें तो आपका मिली बग हट जाएगा। और पानी की बात करते हैं तो नमी पसंद है इसको, ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। मैं सुबह तो बहुत अच्छे से इसमें पानी दे देती हूँ और शाम होते होते यदि मिट्टी सूख जाती है तो शाम को भी वाटरिंग कर देती हूँ अभी समर के सीज़न में।
और बाकी सीज़न में तो मिट्टी चेक करके ही वाटरिंग करना है। ओवर वाटरिंग से इसके पत्ते पीले होने शुरू हो जाते हैं और फिर फ्लावरिंग भी नहीं होती। तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। और फर्टिलाइज़र की जब मैं बात करती हूँ तो मेरा जो मेन फर्टिलाइज़र है वो वर्मी कंपोस्ट है। जब मैं मिट्टी तैयार करती हूँ तो उसमें 40 परसेंट वर्मी कंपोस्ट, चालीस परसेंट मिट्टी, बीस परसेंट रेत और फंगीसाइड और नीम खली, बोन मील, ये सारी चीज़ों को मैं ऐड करके मिट्टी तैयार करती हूँ। उसके बाद फिर महीने में एक बार एन पी के उन्नीस उन्नीस का स्प्रे करती हूँ, मिट्टी में भी दे देती हूँ और फोलिएज स्प्रे भी कर देती हूँ। तो ये दो मेन मेरा फर्टिलाइज़र है। और उसके बाद यदि आप घरेलू फर्टिलाइज़र देना चाहते हैं तो मैंने अभी दो तीन दिन पहले ही वीडियो शेयर किया है दो चीज़ों से कैसे हम ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र तैयार करें, तो उसका लिंक मैं आई बटन पर दे दूँगी, आप ज़रूर देखिएगा। चाय पत्ती और हमारा जो बनाना पील का सूखा वाला है उसको मिलाकर, तो मैंने कुछ दिन पहले ही इसमें अप्लाई किया था और उसका रिज़ल्ट आप देख सकते हैं। और यही शेयर करना था। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।